बीन मेरी मौन कब झंकृत करोगी? प्रेम पाटल पुष्प प्रतिमे, सत्य में सौंदर्य की अई निष्कलुष, सुचि छवि मधुर में, मैं झुका आराधना सा, तुम वरद आशीष करतल क्या ननत सिर पर धरोगी? बीन मेरी मौन कब झंकृत करोगी? प्रेम पाटल पुष्प प्रतिमे। रात्रि में तुम झिलमिलाती दूर की निहार कासी पंथ भूले बाल द्रग में अश्रु की लघु तारिकासी मैं भ्रमर तुम पंखुरी की छाए सी छहरा रही हो, दूर होकर आंसुओं में और उतरी जा रही हो। करुण लय की हुक को पिकूक की झंकारती तुम, इस पुजारी कवि कुटी की अमर ज्योतित आरती तुम। कब हृदय का तम हरोगी, बीन मेरी मौन कब झंकृत करोगी। खोज में पथ धूल से भी फूल में चुनता रहा हूँ, पत्थरों के मौन से भी चरण ध्वनि सुनता रहा हूँ। मैं स्वयं के नयन जल में जलज बन पलता रहा हूँ, मरण जीवन पंथ पर गति प्राण बन चलता रहा हूँ। धर क्वणित पग मूक वाणी में रणित गति कब भरोगी, बीन मेरी मौन कब झंकृत करोगी। प्रेम पाटल पुरुष प्रतिमे किए जाओ प्रार्थना, बीन मेरी मौन कब झंकृत करोगी। किसी भी क्षण वीण झंकृत हो सकती, झंकृत हो तो ठीक शुभ, और सन्नाटा ही रह जाए तो भी शुभ। दोनों में मूल्य का कोई भी भेद नहीं। शून्य सिद्ध हुए हैं और जिनके भीतर से खूब संगीत जगा ऐसे सिद्ध हुए। दोनों का अनुभव एक, दोनों की उपलब्धि एक, दोनों की अनुभूति एक, पर कोई गाता है, कोई चुप रह जाता है। यह प्रत्येक की आंतरिक क्षमता पर निर्भर है। जैसी स्त्री और पुरुषों का भेद है, ऐसा ही यह भी भेद है। इसमें जो पुरुष होंगे, मेरा अर्थ शारीरिक रूप से नहीं है, जिनकी चित्त की दशा पुरुष की होगी, वे चुप रह जाएँगे। जिनकी चेतना की दशा स्त्री की होगी, उनके भीतर बड़े गीत छंद फूटेंगे। तुम देखते नहीं छोटे छोटे बच्चों में पहले बच्चियाँ बोलती, फिर बच्चे बोलते। पहले भी बोलती हैं और फिर ज़िंदगी भर भी बोलती रहती। मुल्ला नसरुद्दीन से उसके एक मित्र ने पूछा कि जब तुम्हारे पिताजी मरे तो उनके आखिरी शब्द क्या थे? मुल्ला नसरुद्दीन का आखिरी शब्द, माताजी आखिरी दम तक साथ थी, उन्हें बोलने का अवसर ही नहीं मिला। तुमने देखा छोटी बच्चियाँ छोटी छोटी बच्चियाँ एक साल पहले बच्चों से बोलने लगती और उनके बोलने में कुशलता होती। स्त्रीण चित्त की क्षमता है अभिव्यक्ति। पुरुष चित्त की क्षमता है मौन। महावीर पुरुष चित्त के परम परिष्कार है, जैसे मीरा स्त्री चित्त का परम परिष्कार है। फिर पुरुषों में भी मीरा जैसे लोग हुए हैं, जैसे चैतन्य, जैसे कबीर, जैसे सूर, जैसे दुलनदास। और फिर स्त्रियों में भी पुरुषों जैसे लोग हुए जैसे राबिया, जैसे कश्मीर की लल्ला। जैन तीर्थंकरों में एक स्त्री तीर्थंकर भी हुई, मल्लीबाई। मगर जैन शास्त्रों में मल्लीबाई को भी मल्लीनाथ ही कहा जाता है, बाई का उपयोग नहीं किया जाता। इसलिए अधिक लोगों को यही ख्याल है कि मल्लीनाथ भी पुरुष थे। और इसके पीछे कारण भी हैं, क्योंकि जैन शास्त्र कहते हैं कि स्त्री देह से मोक्ष हो ही नहीं सकता, पुरुष देह से ही मोक्ष हो सकता है।
इसलिए मल्लीबाई को उन्होंने स्त्री माना ही नहीं, मोक्ष हुआ। उसको पुरुष ही माना, मल्लीनाथ ही माना। यह पुरुषों की परंपरा है यह मौनियों की परंपरा है। इसका यह अर्थ नहीं कि स्त्री देह से मोक्ष नहीं होता। यह तो वैसी होगा जैसे मीरा को मानने वाले कहने लगे कि पुरुष देह से मोक्ष नहीं होता। यह आधा सत्य है। हाँ, इस परंपरा में, महावीर की परंपरा में स्त्री देह से मोक्ष होना बड़ा मुश्किल है। असंभव ही मानना चाहिए, क्योंकि पूरी परंपरा की प्रक्रिया पुरुष की है, पौरुषिक है, संकल्प की है, समर्पण की नहीं, संघर्ष की है, समर्पण की नहीं, दुर्धर्ष संघर्ष की है। इसलिए तो महावीर को महावीर नाम मिला, नाम तो उनका वर्धमान था, लेकिन दुर्धर्ष संघर्ष किया। वो जो छत्री होना है, वो जो पुरुष होना है, वो कोई महल छोड़ देने से नहीं छूट जाता। तलवार छोड़ देने से कोई छत्रीपन नहीं छूट जाता है। तलवार भी छूट जाए तो हाथ छत्री के छत्री के ही और प्राण छत्री के छत्री के ही। और तुम ब्राह्मण के हाथ में तलवार भी दे दो तो भी क्या करेगा? खुद ही को मार मूल्य नुकसान कर ले और। छत्री के हाथ में लकड़ी भी तलवार बन सकती, हाथ भी तलवार हो सकते। उसकी आत्मा, उसके भीतर का स्वभाव छत्री का है। जैनों की परंपरा है, छत्रियों की परंपरा है। उनके 24 तीर्थंकरी छत्री है। संघर्ष उसका स्वर है और मौन उसकी साधना है। इसलिए यह बात ठीक ही है कि अगर मल्लीबाई पहुँच गई तो चमत्कार है। मानना चाहिए कि वो पुरुष ही है, आंतरिक रूप से पुरुष है। और फिर तुम्हें पता है, कृष्ण भक्तों में ऐसे लोग भी हैं, जैसे मीरा ने कहा, मीरा जब गई वृंदावन के एक मंदिर में, जहाँ की स्त्रियों को आने की मनाही थी, क्योंकि मंदिर का पुजारी बड़े विक्षिप्त रूप से ब्रह्मचरी के पीछे पड़ा था। स्त्री को देखते ही नहीं था। मंदिर के बाहर नहीं आता था और मंदिर में स्त्रियों को नहीं आने देता था। जब मीरा पहुँची तो उसने आदमी बाहर खड़े कर रखे थे कि मीरा को अंदर नहीं घुसने देना। मगर मीरा का नाच, उसकी मस्ती, वो भूल ही गए द्वारपाल। और मीरा नाचती भीतर प्रवेश कर गई। उन्हें याद जब तक आया, जब तक याद आया, तब तक तो वो भीतर पहुँच भी चुकी थी। पुजारी पूजा कर रहा था, उसके हाथ से थाल गिर गया घबराहट। जो लोग दमन कर लेते हैं वासनाओं का, उनकी यही गति होगी। स्त्री को देख के उसके हाथ से छाल, थाल गिर गया, ये ऐसी कमज़ोरी। बहुत नाराज़ हो गया, उसने मीरा से कहा, भीतर क्यों प्रवेश किया? मेरे मंदिर में स्त्री को प्रवेश नहीं। मीरा ने जो वचन कहे वो याद रख लें जैसे। मीरा ने कहा, मैंने तो सोचा था कि कृष्ण के अतिरिक्त और कोई पुरुष नहीं तो आप भी एक पुरुष और है। मैंने तो सुन रखा है कि कृष्ण को जो भी मानते हैं, वे सभी ये मानते हैं कि कृष्ण के अतिरिक्त और कोई पुरुष नहीं। और आप ये क्या पूजा कर रहे हैं, किसकी पूजा कर रहे हैं? अभी तक सखी भाव पैदा नहीं हुआ, अभी तक राधा नहीं बने, अभी पुरुष हो तुम, अभी तक तुम पुरुष हो। तीर की तरह चुभ गई होगी छाती में बात, लेकिन क्रांति घट गई, पैरों पर गिर पड़ा पुजारी। उसने कहा, मुझे क्षमा कर दो, ये तो मुझे ख्याल में ही नहीं आया कि केवल कृष्ण ही पुरुष है। कृष्ण के मार्ग पर तो कृष्ण ही पुरुष है, क्योंकि वो मार्ग स्त्रीण चित्त का मार्ग है। परमात्मा एकमात्र पुरुष है, बाकी सब स्त्रियाँ हैं। यह समर्पण का मार्ग होगा। अगर तुम समर्पण के मार्ग से चल सको हरिहर तो तुम्हारे भीतर गीत पैदा होंगे, तुम्हारी वीणा बजेगी, तुम नाचोगे। अगर तुम समर्पण के मार्ग से न चल सको, संकल्प का मार्ग स्वीकार करो, वह तुम्हें रुचिकर लगे तो तुम्हारे भीतर मौन के फूल खिलेंगे। दोनों सुंदर, दोनों शुभ, और दोनों में कुछ भी चुनाव करने की आवश्यकता नहीं है। जो तुम्हारे स्वभाव के अनुकूल होगा, घटेगा, और वही उचित है। और जो तुम्हारे स्वभाव के अनुकूल हो, उसी अनुसार चलना। ऐसा ना कर लेना कि अपनी आकांक्षा को अपने स्वभाव के ऊपर थोपने लगो। ऐसा ना कर लेना कि स्वभाव तो संकल्प का हो और गीत और नाच होना चाहिए, इसलिए अपने ऊपर आरोपित करने लगो संकल्प को छोड़कर समर्पण को, तो तुम झूठे हो जाओगे। तो फिर तुम्हारा नाच ऊपर ऊपर रहेगा, गीत ऊपर ऊपर रहेगा, तुम उससे भीगोगे नहीं, आर्द्र ना होगे, उससे कुछ लाभ भी ना होगा, वह व्यर्थ हो जाएगा।
प्रत्येक व्यक्ति को अपनी निजता को ध्यान में रखना चाहिए। स्वधर्मे निधनम श्रेया, पर धर्मो भया भया। जो महावीर का धर्म है, वो मीरा का नहीं। जो मीरा का धर्म है, वो महावीर का नहीं। महावीर मीरा के रास्ते से चलें, बड़े पाखंड में पड़ जाएँगे। और मीरा महावीर के रास्ते से चले तो मिथ्या हो जाएगी। इसलिए कोई आकांक्षा थोपना मत। सहज भाव से अपने स्वभाव को, अपनी निजता को जियो, जो भी उसमें से फूल निकलेंगे, शुभ होगा। कोई नहीं जानता। बीज के टूटने के पहले कोई घोषणा नहीं कर सकता कि बीज टूटेगा, फूल कैसे होंगे, पत्ते कैसे होंगे। और यह शुभ है, यह सुंदर है कि मनुष्य के संबंध में भविष्यवाणी नहीं हो सकती। मनुष्य की स्वतंत्रता ऐसी हाँ, तुम्हारे संबंध में छोटी छोटी भविष्यवाणियाँ हो सकती, वही जोशी तुम्हारे संबंध में करते रहते। मगर वो व्यर्थ की बातें, बाहर की बातें, भीतर की बातों के संबंध में कोई भविष्यवाणी नहीं हो सकती। कोई जोशी नहीं कह सकता कि किस घड़ी में, किस मुहूर्त में ध्यान फलेगा। कोई जोशी नहीं कह सकता। हाँ, यह बता सकता है कि लॉटरी की टिकट मिलेगी या नहीं मिलेगी। तुम्हारे घोड़ा जीतेगा कि नहीं जीतेगा, कि धंधे में लाभ होगा कि नहीं होगा। इस तरह की क्षुद्र बातें बता सकता है, क्योंकि ये क्षुद्र बातें गणित के भीतर आ जाती। लेकिन कुछ ऐसा विराट भी है जो गणित के बाहर छूट जाता, तर्क के बाहर छूट जाता है। न कभी भीतर आता है, ना आ सकता है। इसलिए कोई नहीं कह सकता किस घड़ी, किस पल में समाधि फलेगी। और कोई नहीं कह सकता कि तुम्हारी समाधि में कैसे फूल लगेंगे। कोई भी नहीं कह सकता। लगेंगे तभी लोग जानेंगे, लगेंगे तभी तुम भी जानोगे। इतना ही मैं कह सकता हूँ कि अगर चलते रहो तो एक दिन पहुँच जाओगे, एक दिन फूल ज़रूर लगेंगे और तुम भी चमत्कृत होगे और तुम भी विस्मय विमुग्ध होगे, क्योंकि तुम्हारे लिए भी वो बिल्कुल अनजान और अपरिचित होंगे, नए होंगे। तुम्हारी भी उनसे मुलाकात पहली बार होगी, तुम अपने आमने सामने पहली बार खड़े होगे, अपने परम सौंदर्य को पहली बार देखोगे।
उस संबंध में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। लेकिन अगर तुम्हें लगता हो कि तुम्हारे स्वभाव के अनुकूल तुम्हारी प्रार्थना है तो ज़रूर प्रार्थना करो। बीन, मेरी मौन कब झंकृत करोगी प्रेम पाटल पुष्प प्रतिमे।